Hello everyone, this is Viban Dubey and I am here with you with my new video. And today we will discuss in this video about some important idioms and phrases. जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ important idioms के बारे में। एज you know कि 12th में Grammar के सेक्शन में आपको तीन नंबर के Idioms मिलेंगे और यहाँ पे जो आप Idioms देखेंगे इनमें से तीन मार्क्स आपको ज़रूर ही मिल जाएंगे। तो बिना वक्त गवाए हम शुरू करते हैं। आज का जो पहला इडियम है वो है all in all. As we know all in all, जिसका हम और कह सकते हैं होल एंड सोल। इसका मतलब होता है पूर्ण मालिक। कहने का मतलब आप उस चीज़ के पूरे मालिक हैं और आपका उस चीज़ पे पूरा अधिकार है, इसीलिए इसे बोलेंगे ऑल इन ऑल। इसका यूज़ देखते हैं। इसका यूज़ है बहुत ही सरल तरीके से मैंने बनाया है, my father is all in all in my family. जी हाँ दोस्तों, मेरे पिताजी जो हैं मेरे फैमिली के पूर्ण मालिक हैं। My father is all in all in my family. इसका यूज़ एक ऐसा भी हो सकता है, my principal is all in all in my college. Okay दोस्तों, आगे चलते हैं। यहाँ सेकंड Idioms की तरफ चलते हैं जो कि है अ बेड ऑफ रोजेस, जिसका मतलब होता है क्वाइट कंफर्टेबल यानी आरामदायक, या इसे हम बोलते हैं फूलों की सेज। और इसका बिल्कुल ही सरल तरीके से मैंने इसका यूज़ बनाया है, life is not a bed of roses, जीवन कोई फूलों की सेज नहीं है। यानी जो हमारा जीवन है वो बहुत ही स्ट्रगलफुल है और संघर्षों से भरा हुआ है। So life is not a bed of roses. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और दो तीन बार यूपी बोर्ड में पूछा भी जा चुका है। आगे चलते हैं और नेक्स्ट पे चलते हैं। जो हमारा तीसरा है वो है ऑल एंड सन्ड्री, जिसका मतलब होता है बिना किसी भेदभाव के, यानी बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, बिना किसी भेदभाव के आपने कोई काम किया। इसका जो यूज़ है वो बहुत ही सरल तरीके से मैंने बनाया है। ही इनवाइटेड, उसने निमंत्रित किया all and sundry to the marriage party, यानी उसने अपनी मैरिज पार्टी ने सभी को बिना किसी भेदभाव के सभी को निमंत्रित किया। I hope समझ में आया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। अगला जो हमारा है which we called an apple of discord, जिसे हम कॉज ऑफ क्योरल भी कहते हैं, यानी झगड़े की जड़, यानी झगड़े का कारण, cause of quarrel. An apple of discord का मैंने जो यूज़ किया है बहुत ही सरल है, बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसे समझ सकते हैं। Kashmir is an apple of discord between India and Pakistan. Kashmir जो है वो भारत और पाकिस्तान के लिए एक झगड़े की जड़ है। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट चलते हैं।
अगला जो हमारा इडियम है बहुत ही सरल है, हिंदी में भी आपने देखा होगा, an apple of one's eye, यानी किसी की आँख का तारा होना, यानी वेरी डियर, बहुत प्यारा। इसका जो यूज़ है वो है Mohan is an apple of his mother eye. Mohan जो है अपनी माँ की आँख का तारा है, यानी अपनी माँ का बहुत प्यारा है। यहाँ पे आप I am से भी कर सकते हैं, I am an apple of my mother's eye. तो इसे जिस भी तरीके से आप बनाना चाहें वैसे बना सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, जो कि है एट सिक्सेस एंड सेवन्स। इसका मतलब होता है इन डिसऑर्डर, यानी तितर बितर, जिसे हम बिखरा हुआ भी कहते हैं। इसका जो यूज़ है वो है he is a lazy boy, वह एक आलसी लड़का है, so his room always at sixes and sevens. तो उसका जो कमरा है वो हमेशा बिखरा हुआ रहता है, हमेशा डिसऑर्डर रहता है। नेक्स्ट चलते हैं, हमारा जो नेक्स्ट ईडियम है that is at home in. इसका मतलब होता है परफेक्ट, यानी आप कुशल हैं किसी काम को करने में, एफिशिएंट हैं, बहुत ही परफेक्ट हैं, इसे कहते हैं एट होम इन। इसका जो यूज़ है मैंने अच्छी तरीके से, बहुत ही सरल तरीके से आपको बनाया है। Ram is at home in English. Ram जो है English में, अंग्रेजी में बहुत ही परफेक्ट है। नेक्स्ट चलते हैं, हमारा जो नेक्स्ट ईडियम है which which is very important, आप ध्यान रखें, इसका मतलब भी होता है इंपॉर्टेंट डे और ये आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट भी है। That is a red letter day. इसका मतलब होता है इंपॉर्टेंट डे, यानी महत्वपूर्ण दिन, कोई ऐसा दिन जो आपके जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका जो यूज़ है fifteen August 1947 is a red letter day for India. 15 अगस्त 1947 भारत के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। आगे चलते हैं, ये जो दो मुहावरे आपको दिख रहे हैं इसमें मैंने वेरी इंपॉर्टेंट और दूसरे वाले पे मैंने इंपॉर्टेंट लिखा। ये बहुत बार आ चुके हैं, इसको ज़रा ध्यान से देखेंगे। ये जो है अ फूल्स पैराडाइज, इसका मतलब होता है व्यर्थ की ऊंची आशाएं रखना, यानी आप करते कुछ नहीं हैं और ख्याली पुलाव पकाते रहते हैं। इसका जो यूज़ किया है मैंने, if you think you will be rich all of sudden, यदि आप सोचते हैं you will be rich, आप अमीर हो जाओगे, ऑल ऑफ सडन अचानक से, you are living in a fool's paradise, तो आप एक मूर्खों के स्वर्ग में जी रहे हैं, या फिर कह रहे हैं कि आप व्यर्थ की ऊंची आशाएं रख रहे हैं। क्योंकि if you want to rich you should work hard, तो आपको बहुत ही कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। नेक्स्ट चलते हैं, जो कि आखिरी हमारा इडियम है, अ मैन ऑफ लेटर्स। इसका मतलब होता है स्कॉलर, स्कॉलर यानी विद्वान। इसका बहुत ही सरल तरीके से मैंने यूज़ किया है, Kalidas was a man of letters. Kalidas जो थे एक विद्वान व्यक्ति थे। आगे मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम कुछ और Idioms लेके आएंगे। तब तक के लिए thank you.